Hi friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, एक लंबी छुट्टी के बाद मैं आ गया हूँ वापस। 10-15 दिन से मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया है। मैं गया हुआ था कहीं बाहर, अभी रिसेंटली दो दिन पहले वापस आया हूँ, थोड़ा रेस्ट कर रहा था और आज Sunday Q and A video से ये वीक हम स्टार्ट कर रहे हैं, वीडियो का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और Sunday Q and A video में आप लोग जानते ही हैं कि जो आप लोगों के इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस होते हैं, जो आपके डाउट्स होते हैं, वो मैं क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये संडे क्यू एन ए video. तो पहला क्वेश्चन आप पर लेते हैं श्रीजीत कुमार पिल्लई जी का। ये लिखते हैं कि सर मेरे पास ऑन डी सिक्सटी प्रोजेक्टर है जिसका डिस्प्ले सामने काफ़ी डस्टी दिख रहा है, मैं भी उसे खोलकर साफ़ करना चाहता हूं, पर एक प्रॉब्लम है। प्रोजेक्टर पर ऊपर कुल चार स्क्रू हैं जिसमें तीन स्क्रू तो इजीली खुल गए, पर एक छोटा स्क्रू काफ़ी ट्राई करने के ट्राई करने पर भी नहीं खुल रहा है। स्क्रू ड्राइवर सादा वाला आपका स्क्रू ड्राइवर जैसा खाली घूम रहा है पर स्क्रू को नहीं खोल पा रहा है। प्लीज़ इसका कोई स्क्रू को खोलने का कोई कारगर तरीका बताइए जिसमें प्रोजेक्टर खोलकर डिस्प्ले साफ कर सकूं, प्लीज़। श्रीजीत कुमार पिल्लई जी, जो इस स्क्रू ड्राइवर की आप बात करें, ये पूरा एक कंप्लीट सेट आता है। अगर ये आपके पास कंप्लीट सेट है तो इसमें काफ़ी सारे ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अटैचमेंट रहते हैं, तो इनमें से जो है आप अलग अलग ट्राई कर सकते हैं। जो स्क्रू पहले खुल चुके हैं तो हो सकता है कि उससे जो दूसरा स्क्रू एक रह गया है वो ना लगे। थोड़ा जो ये स्टार वाले स्क्रू आते हैं, चार मुँह वाले जो स्क्रू ड्राइवर आते हैं, तो वो आप ट्राई करें। और या फिर एक जो सिंपल सा जो आता है, एक फ्लैट जो स्क्रू ड्राइवर का अटैचमेंट रहता है, तो ये भी चार पांच तरीके के छोटे छोटे बड़े साइज़ के अटैचमेंट रहते हैं, तो उनको भी आप ट्राई कर सकते हैं। किसी ना किसी स्क्रू ड्राइवर से वो ज़रूर खुल जाएगा। और फिर भी वो नहीं खुल पाता है तो अगर आप, आपके पास में हेयर ड्रायर है तो जिस साइड में वो स्क्रू लगा हुआ है वहाँ पर हेयर ड्रायर से आप थोड़ा सा उसकी प्लास्टिक को वहाँ से गर्म करें, थोड़ा सा एक दो मिनट गर्म करेंगे तो थोड़ा स्क्रू जो है वो लूज़ हो जाएगा और फिर वो ईजिली खुल जाएगा। तो इस तरीके से आप उसे खोल सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट जो अटैचमेंट पूरे सेट में मिल जाते हैं वो आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास में ये सेट नहीं है तो आप इसे मार्केट से परचेज़ कर सकते हैं। ये वन फिफ्टी रुपीज़ या टू हंड्रेड के प्राइस में मिल जाता है, ऑनलाइन में भी आपको ये इजीली मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं पीवीएस प्रसाद जी का। इनका पूछना है कि ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के अंडर में किस ब्रांड का टीवी की पिक्चर क्वालिटी वगैरह अच्छी मिल जाती है, सर्विस बेटर मिल जाती है और इन्फिनिक्स के टीवी अच्छे हैं या नहीं। पीवीएस प्रसाद जी, देखिए इन्फिनिक्स के टीवी वैसे तो काफ़ी बढ़िया होते हैं, आप चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं। मैंने भी करीब दो साल पहले एक 43 इंच 4K TV purchase किया था, अभी तक वो परफेक्टली वर्क कर रहा है, कोई भी इशू उसमें नहीं आया है। तो प्राइस भी इन्फिनिक्स के टीवी के काफ़ी कम रहते हैं, तो आप परचेज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा आप लॉन्ग लाइफ टीवी चाहते हैं, सर्विस आफ्टर सेल सर्विस अगर आपको अच्छी लेनी है और ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में आप thirty two inch TV purchase करना चाहते हैं तो एल जी के कुछ मॉडल हैं, इनके मॉडल नंबर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ये मॉडल जो है आप परचेज़ कर सकते हैं। सेल के टाइम पे ये टीवी बारह हज़ार से भी कम में मिल रहे थे, ग्यारह हज़ार पाँच सौ के आसपास ही मिल रहे थे। अभी थोड़ा सा प्राइस इंक्रीज़ इनका हो गया है। दिसंबर में सेल फिर से आएगी, फिर से इनका जो प्राइस है वो डाउन हो जाएगा, तो इस टाइम पे आप परचेज़ कर सकते हैं। एल जी के टीवी हैं, इनकी लाइफ भी बढ़िया होती है और सर्विस भी इनकी आपको बेटर मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं विनोद कुमार जी का। ये लिखते हैं कि सर तोशिबा और व्यू टीवी ऑफलाइन दिल्ली में कहाँ मिलेंगे? विनोद कुमार जी, तोशिबा और व्यू के टीवी जनरली ऑनलाइन में ही सेल किए जा रहे हैं, ऑफलाइन में इनका मिलना काफ़ी मुश्किल है। वैसे आप क्रोमा स्टोर पे ट्राई कर सकते हैं या फिर आप विजय सेल्स पे ट्राई कर सकते हैं। इन पे आपको हो सकता है कि तोशिबा और व्यू के कुछ मॉडल देखने को मिल जाएं। रिलायंस डिजिटल पे भी आप ट्राई कर सकते हैं, इन पे आपको T C L, view, Thomson वगैरह के टीवी देखने को मिल जाते हैं। तो रिलायंस डिजिटल, क्रोमा स्टोर और विजय सेल्स, इन पे आप ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं गोहिल सुरेश जी का। ये लिखते हैं कि सर प्रोजेक्टर में कई कंपनी अपनी प्रोडक्ट की एनसी लूमेंस 2600 तक ही बताती हैं, क्या ज़्यादा एनसी लूमेंस वाला प्रोजेक्टर की क्लियरिटी अच्छी होती है? गोहिल सुरेश जी, डेफिनेटली एक प्रोजेक्टर के जितने ज़्यादा एनसी लूमेंस की ब्राइटनेस होगी उतनी ही आपको बेटर पिक्चर क्वालिटी मिलेगी, उतनी ही आपको ब्राइट पिक्चर देखने को मिलेगी। और 2600 एनसी लूमेंस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। जनरली जो ब्रांडेड प्रोजेक्टर आते हैं जैसे कि एप्सन के हैं या अदर ऑप्टिमा के प्रोजेक्टर हैं, तो इनके जो फुल एच डी प्रोजेक्टर आप देखेंगे तो उनमें सेवन फिफ्टी एन सी लूमेंस या एट हंड्रेड एन सी लूमेंस ही मिलता है। और यहाँ पर ये 2600 लूमेंस की ब्राइटनेस अगर किसी प्रोजेक्टर में बता रहे हैं तो वो ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा होती है। हालांकि जितने भी इस टाइम चाइनीज़ प्रोजेक्टर इंडिया में सेल किए जा रहे हैं, इंडिया के बहुत सारे सेलर इंडिया में ब्रांड रजिस्टर्ड करवा के और वहाँ से चाइना से जो प्रोजेक्टर है वो इंपोर्ट करके अपना लेवल चिपका के उनको सेल कर रहे हैं, तो उनकी जो एनसी लूमेंस बताई जाती है या लूमेंस में ब्राइटनेस बताई जाती है कि 15,000 लूमेंस या 11,000 लूमेंस, वो एक्चुअल नहीं होती है, वो बहुत ज़्यादा हाइप करके उसको बताते हैं। तो जितनी भी वो बता रहे हैं उसकी हाफ कर दें। ज़्यादा एनसी लूमेंस का एक और बेनिफिट होता है कि इसमें आप बड़ी स्क्रीन पे काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी देख सकते हैं। अगर किसी प्रोजेक्टर की एनसी लूमेंस कम है, उसमें ब्राइटनेस कम है, तो उससे आप जितनी बड़ी स्क्रीन बनाएंगे तो बीच में जो लाइट का फोकस स्क्रीन तक जाता है तो काफ़ी ब्राइटनेस का लॉस उसमें हो जाता है। उससे आपको बड़ी स्क्रीन पे फिर अच्छी पिक्चर पिक्चर क्वालिटी नहीं मिलती है, क्योंकि फिर प्रोजेक्टर का डिस्टेंस स्क्रीन से काफ़ी दूर हो जाता है। तो जितनी ज़्यादा ब्राइटनेस, जितनी ज़्यादा ल्यूमेंस ब्राइटनेस किसी प्रोजेक्टर में होगी, ज़्यादा बड़ी स्क्रीन पे बेटर पिक्चर क्वालिटी आप उसके थ्रू देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं संजय जी पटनायक जी का। ये लिखते हैं कि इन्होंने Sony X seventy five sixty five inch TV purchase किया है, जिसमें ब्रांड से थ्री इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिली है। क्या इन्हें एक्सटेंडेड वारंटी लेनी चाहिए? अगर लेनी चाहिए तो कौन सी लेनी चाहिए? फ्लिपकार्ट जीवस की अच्छी नहीं है, इसलिए उन्होंने उसे चूज़ नहीं किया है। संजय पटनायक जी, अगर आपको वारंटी एक्सटेंड करवानी है तो आपको डायरेक्टली सोनी से ही करवानी चाहिए, डायरेक्टली ब्रांड से ही एक्सटेंडेड वारंटी परचेज करनी चाहिए। काफ़ी सारी third party companies warranty extend करती हैं, लेकिन वो मुझे लगता है कि एक तरीके का स्कैम है। कभी तो उनकी तरफ से सर्विस मिल जाती है, कभी सर्विस नहीं मिल पाती है, पार्ट्स की अवेलेबिलिटी उनके पास में नहीं रहती है, बहुत सारी उनके हिडन टर्म कंडीशन रहती हैं, तो उनसे तो आप परचेज़ ना करें। फ्लिपकार्ट जीवस की आपने चूज़ नहीं की तो आपने अच्छा किया। अगर आपको वारंटी एक्सटेंड करवानी है तो डायरेक्टली आप सोनी से ही कॉन्टैक्ट करें। और देखिए, अब ये वारंटी एक्सटेंड करवाएं या ना करवाएं, ये एक तरीके का मुझे लगता है कि जुआ इसको बोल सकते हैं। अगर वो आपकी जो ब्रांड वारंटी मिली है उसके बाद अगर टीवी ख़राब हो जाता है तो उसमें आपको बेनिफिट मिल जाएगा। अगर टीवी ख़राब नहीं हुआ, पाँच छः साल तक टीवी चलता रहा, तो फिर आपको इसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो ये एक थोड़ा सा ट्रिकी आंसर इसका हो जाता है। अब अगर आपका बजट है तो आप वारंटी एक्सटेंड करवा लें और डायरेक्ट सोनी से ही करवाएं। और अगर आपका बजट नहीं है, पैसे आप खर्च नहीं करना चाहते हैं, तो आप वारंटी एक्सटेंड ना करवाएं सोनी से। वैसे आप अगर वारंटी एक्सटेंड करवाएंगे 65 इंच की टीवी की तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली आपको I think होने वाली है। आप मानकर चलिए कि अप्रॉक्स 18 टू 20,000 रुपीज़ ये आपको चार्ज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं मेमन आरिफ जी का। ये लिखते हैं कि सर मेरे पास 55 inch the frame Samsung TV है, कुछ दिनों से लेफ्ट साइड में कलर्स डिम करता है, तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है? अब मुझे सोनी 65 इंच लेना है तो आपके हिसाब से कौन सा लेना चाहिए? एल जी भी चलेगा 1 लाख अंडर। मेमन आरिफ जी देखिए, आपके टीवी में जो भी प्रॉब्लम आ रही है, अगर आप उसकी कुछ इमेजेस मुझे भेज सकें तो मैं आपको बेटर तरीके से बता सकता हूँ। अब कितना कलर डल हो रहा है, कैसा डल हो रहा है, वो मुझे ऐसे तो पता नहीं लग पाएगा। तो कुछ इमेजेस आप उसकी मुझे सेंड कर दें। ये जो ईमेल आईडी आप यहाँ पर देख रहे हैं इस पर आप सेंड कर दें, या मेरे इंस्टाग्राम पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं, तो मैं आपको चेक करके बता दूंगा। और 1 लाख के अंडर में आपको 65 इंच टीवी परचेज करना है। Sony Bravia S thirty B TV model आप परचेज कर सकते हैं, काफ़ी बढ़िया टीवी है। इसके अलावा L G QNED eighty eight T model आप परचेज कर सकते हैं, ये भी काफ़ी बढ़िया टीवी है। तो इन दोनों मॉडल में से आप परचेज कर लें, दोनों ही टीवी काफ़ी बढ़िया हैं। L G eighty eight T अगर आप परचेज करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, उसमें क्यू एन ई डी टेक्नोलॉजी है, यानी कि एल जी की नैनो सेल टेक्नोलॉजी और क्यूलेड टीवी टेक्नोलॉजी, दोनों टीवी टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट किया गया है, तो इसमें आपको जो पिक्चर क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं राजेंद्र सिंह जी का। ये लिखते हैं कि सर वी डब्ल्यू का 32 inch TV सात हज़ार पाँच सौ में मिल रहा है, लेना चाहिए या नहीं? क्या हम इसमें गूगल टीवी चला सकते हैं या नहीं? राजेंद्र सिंह जी, वी डब्ल्यू के टीवी कैसे हैं मुझे उसका आइडिया नहीं है, मैंने आज तक इनकी टीवी नहीं देखे हैं, कहीं ये ऑफलाइन में तो देखने को मिलते नहीं हैं, अमेज़न पे ही ये सेल किए जा रहे हैं। इनकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, पिक्चर क्वालिटी कैसी है, इसका मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। वैसे सात हज़ार पाँच सौ में मिल रहा है, काफ़ी सस्ते में ये टीवी मिल जाता है। I think इस प्राइस में आपको इन्फिनिक्स के टीवी भी मिल जाएंगे जिसमें आपको ऑफिशियल एंड्रॉयड मिल जाएगा। पाँच सौ सात सौ रुपये ऐड करके आप इससे बेटर टीवी I think ले सकते हैं। गूगल टीवी इसमें आपको नहीं मिलेगा। I think V W के टीवी में ऑफिशियल एंड्रॉयड नहीं है, ये ओपन सोर्स एंड्रॉयड नाइन उसमें देते हैं, तो गूगल टीवी तो I think आप इसमें नहीं चला पाएंगे। तो बेटर रहेगा कि आप वन थाउजेंड रुपीज़ और ऐड करके किसी दूसरे अच्छे ब्रांड का टीवी परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं राजन सिंह जी का। ये लिखते हैं कि hard LED panel versus flexible LED panel which is better. Rajan Singh ji देखिए, हार्ड एलईडी पैनल और FLEXIBLE Led panel ये कोई पैनल टेक्नोलॉजी नहीं है। आईपीएस पैनल को हार्ड एलईडी पैनल बोला जाता है और वीए पैनल को FLEXIBLE Led panel बोला जाता है। जो आईपीएस पैनल है उसको आप फिंगर से ऐसे टच करेंगे तो वो अंदर की साइड साइड में ज़्यादा दबता नहीं है, लेकिन वीए पैनल को आप प्रेस करेंगे तो वो थोड़ा सा अंदर की साइड में दबता है, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है। तो ओवरऑल जो है वैसे आईपीएस पैनल बेटर माना जाता है, लेकिन आईपीएस पैनल में जो ब्लैक लेवल है उतना अच्छा नहीं होता है जितना कि वीए पैनल में होता है। जो व्यूइंग एंगल होते हैं वो आईपीएस पैनल के बढ़िया होते हैं, लेकिन वीए पैनल में आए जो व्यूइंग एंगल है वो अच्छे नहीं होते हैं। तो दोनों ही पैनल की कुछ अपनी कमी है, कुछ अपने फ़ायदे नुकसान है, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो आईपीएस पैनल ही बेटर माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अमन कुमार जी का। ये लिखते हैं कि आसिफ भाई अंडर forty thousand best fifty five inch four K TV बताइए जिसकी पिक्चर क्वालिटी भी बढ़िया हो और सर्विस भी बढ़िया हो। अमन कुमार जी देखिए, अगर आपको पिक्चर क्वालिटी बढ़िया चाहिए और आफ्टर सेल सर्विस भी बढ़िया चाहिए तो आपको थोड़े से प्रीमियम ब्रांड के टीवी लेना पड़ेंगे, जैसे कि एलजी के टीवी, सैमसंग के या फिर सोनी के। एलजी का एक ट्वेंटी ट्वेंटी टू का टीवी मॉडल है U Q seven five five zero, जो कि बहुत ही बढ़िया टीवी है, वो आप परचेज कर सकते हैं। इस टाइम I think वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस की रेंज में मिल जाएगा। फोर्टी वन थाउजेंड या फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ उसका प्राइस है। कुछ क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट लगा के ये आपको फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। और आगे दिसंबर में सेल आएगी तो उसमें इस पर दो तीन हज़ार रुपये का जो डिस्काउंट है वो और बढ़ जाएगा, तो यही टीवी आपको थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ तक में मिल सकता है। ट्वेंटी ट्वेंटी टू का मॉडल है, लेकिन कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। एलजी का टीवी है तो इसमें आपको पिक्चर क्वालिटी भी बढ़िया मिलेगी और इसमें आपको आफ्टर सेल सर्विस भी बढ़िया मिल जाएगी। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर लेते हैं कमल शर्मा जी का। ये लिखते हैं कि सर इसका बेस्ट कलर लगाने का आइडिया बताइए, ब्राइटनेस कितना रखना है, कलर कितना रखना है, जैसा दुकान पर टीवी दिखता है वैसा दिखना चाहिए। कमल शर्मा जी देखिए, दुकान पे जो टीवी आपको दिखाया जाता है, शोरूम में जो टीवी दिखाया जाता है वहाँ पे हाई क्वालिटी वीडियोज़ होती हैं, एचडीआर में वीडियोज़ होती हैं, वो वहाँ पर आपको प्ले करके दिखाई जाती हैं, तो उसमें आपको उस वजह से जो है पिक्चर क्वालिटी वहाँ पर काफ़ी बढ़िया लगती है।
और टीवी को स्टोर मोड पे सेट किया जाता है। जब एक न्यू टीवी को आप ऑन करते हैं, उसकी सारी सेटिंग करते हैं, तो वहाँ पर आपको एलजी की टीवी में ऑप्शन मिलता है कि इसे होम मोड पे रखना है या फिर स्टोर मोड पे रखना है। स्टोर मोड पे टाइम टू टाइम और वीडियो के हिसाब से जो है कलर ब्राइटनेस ऑटोमेटिक वहाँ पे एडजस्ट होती रहती है। और वहाँ पे जो वीडियोस प्ले किए जाते हैं वो डेफिनेटली 4K videos होते हैं, एचडीआर में वीडियोस होते हैं, इसलिए वहाँ पे आपको पिक्चर क्वालिटी बहुत बढ़िया लगती है। घर पे आप आप देखेंगे तो उतनी बढ़िया आपको नहीं मिलेगी। अब देखिए यहाँ पर जो टीवी में कितना कलर आपको देखना है, कितनी ब्राइटनेस आपको देखनी है, वो आप पे डिपेंड करता है। आपके रूम की एम्बियंस कैसी है, लाइटिंग कैसी है, सामने कोई विंडो तो नहीं है, वहाँ से कितनी लाइट पड़ रही है, उसके हिसाब से कलर ब्राइटनेस वगैरह सेट की जाती है। तो मेरे टीवी में मैंने, मेरे पास एलजी का टीवी है, उसमें मैंने कितनी ब्राइटनेस और कितना शार्पनेस, कितना कॉन्ट्रास्ट वहाँ पर सेव किया हुआ है, तो वो मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पे आप साइड में देख सकते हैं। तो ये आप सेटिंग करके देख लें, थोड़ा बहुत अप डाउन करके देख लें, अगर हो सकता है तो उसमें आपको और थोड़ा बेटर पिक्चर क्वालिटी मिल जाएगी। कलर वगैरह आपको कितने ज़्यादा देखने हैं, मुझे थोड़े से लाइट कलर ही पसंद है, बहुत ज़्यादा सैचुरेटेड कलर मैं नहीं देखता हूँ, तो उसके हिसाब से कलर मैं कम ही रखता हूँ। तो आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर लें, बाकी ये सेटिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की question answer का सिलसिला यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड शेयर। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी कर दीजिए प्रेस। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।